नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
नई नियोजन नीति से मिलेगा रोजगार, पहले चरण में तीस हजार नियुक्ति का लक्ष्य, विपक्ष ने रोजगार के मुद्दे पर सरकार को घेरा। झारखंड में नियुक्ति तेजी से शुरू होगी। राज्य सरकार की नई नियोजन नीति पूरी तरह तैयार है। नई नीति को कार्मिक विभाग द्वारा तैयार किए जाने के बाद इसे विधि विभाग में भेजा गया है। संभावना जताई जा रही है कि दो मार्च को होने वाली कैबिनेट की बैठक में इसे पास किया जाएगा। नई नियोजन नीति आने के बाद पहले चरण में कम से कम तीस हजार नियुक्ति करने का लक्ष्य रखा गया है। राज्य सरकार की नई नियोजन नीति का प्रस्ताव वर्ष दो हज़ार सोलह के पूर्व लागू नियोजन नीति के आधार पर तैयार किया गया है। युवाओं से मिली सलाह के बाद हेमंत सरकार ने यह फैसला लिया है। राज्य सरकार ने युवाओं से राय लेने के लिए भारत सरकार की broadcasting engineering consultant India limited को यह जिम्मेदारी सौंपी थी। दूसरी तरफ विपक्ष इस मुद्दे पर सरकार को घेरने में लगा है। सदन की कार्रवाई के दौरान भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने राज्य में नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर विधानसभा के मुख्य द्वार पर प्रदर्शन किया। भाजपा विधायकों ने कहा है कि सरकार युवाओं को रोजगार नहीं देना चाहती है, इसलिए लगातार डेमोसाइल और नियोजन नीति को लटका रही है। भाजपा विधायक अनंत ओझा ने कहा है कि हर वर्ष पांच लाख युवाओं को रोजगार देने की बात कहा सत्ता में आई हेमंत सोरेन की सरकार अपने कार्यकाल का तीन वर्ष बीत जाने के बाद भी डोमिसाइल और नियोजन नीति नहीं बना पाई है। नीति बनाई भी है तो उन्हें अदालत ने खारिज कर दिया। उन्होंने कहा है कि सरकार ने युवाओं को नौकरी से वंचित रखने के लिए जानबूझकर ऐसी नीतियां बनाई जो संविधान के नियमों के विपरीत थी। डॉक्टर्स की हड़ताल से मरीज हुए परेशान। आज राज्य भर के डॉक्टर्स हड़ताल पर हैं। हालांकि इमरजेंसी सेवा जारी है, लेकिन राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स की स्थिति ही कुछ और है। यहां मरीज दूर दराज राज्यों से इलाज के लिए आए हुए हैं। इन्हें इस बात की जानकारी भी नहीं थी कि आज डॉक्टर्स की हड़ताल है। ऐसे में अब दूसरे राज्यों और जिलों से आए मरीज बिना इलाज के अस्पताल परिसर में रहने को मजबूर हैं। वहीं रिम्स का इमरजेंसी वार्ड जूनियर डॉक्टरों के भरोसे चल रहा है। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र का तीसरा दिन, राज्य में डॉक्टर्स पर हमले हो रहे हैं, सरकार चुप क्यों, तत्काल बैठक कर निर्णय ले। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के तीसरे दिन प्रश्नकाल शुरू होते ही भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही सहित अन्य भाजपा के विधायक शोर मचाने लगे। उनका कहना था कि राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था खराब हो चुकी है, आज डॉक्टर काम नहीं कर रहे हैं, उन पर हमले हो रहे हैं, ऐसे में सरकार को गंभीर होना चाहिए। भानु प्रताप शाही ने कहा है कि सरकार को आज तत्काल बैठक कर उस समस्या का समाधान निकालना चाहिए। वहीं विधायक नवीन जायसवाल ने पूछा है कि शहर के साइकिल सिस्टम को लेकर विभाग की क्या व्यवस्था है। उन्होंने पूछा है कि साइकिल स्टैंड और साइकिलों की संख्या कितनी है। इसके जवाब में मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि पहले चरण में साठ साइकिल स्टैंड और छह सौ साइकिल शुरू हुआ था, दूसरे चरण में फिर इतनी ही संख्या में साइकिल बढ़ाया जाएगा। इसके पूरक प्रश्न में नवीन जायसवाल ने कहा है कि शहर में साइकिल ट्रैक ही नहीं है तो यह साइकिल कहां चलेगी? नगर विकास विभाग क्या साइकिल ट्रैक बनाएगी कि नहीं? मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि विभाग इसकी व्यवस्था भी करेगी। शहर में सड़कें चौड़ी हो रही है, साइकिल चलाने वाले लोगों के लिए इसकी व्यवस्था की जाएगी। वहीं सदन में विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि पीएम ग्रामीण आवास योजना के तहत डेढ़ लाख आवास लंबित हैं, आवास आवंटित कराया जाए। इस पर जवाब देते हुए संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि आवास स्वीकृत हैं पर लंबित हैं, इसके कई वजह हैं। इस पर भानु प्रताप शाही ने कहा है कि बालू घाट नीलाम नहीं होने से बालू नहीं मिल रहा है, इस वजह से भी आवास पेंडिंग है, सरकार को पहल करनी चाहिए।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के 35 मजदूर कब लौटेंगे वतन? हेमंत सोरेन सरकार से लगाई थी मदद की गुहार। ताजिकिस्तान में फंसे झारखंड के 35 श्रमिक जल्द अपने वतन लौटेंगे। राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष के अनुसार पहले चरण में 22 श्रमिक झारखंड लौट आएंगे, शेष मजदूर टिकट बुकिंग के बाद आएंगे। आपको बता दें कि झारखंड के 35 मजदूर ताजिकिस्तान में फंसे हुए हैं। उन्होंने झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार से अपील की है कि उनकी वतन वापसी सुरक्षित की जाए। ताजिकिस्तान में फंसे ये सभी मजदूर बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग और धनबाद जिले के रहने वाले हैं। प्रवासी मजदूरों का ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी कई मजदूर विदेशों में फंस चुके हैं। कंपनियों द्वारा काम कराकर पासपोर्ट जब्त कर लेने और मजदूरी नहीं देने पर मजदूरों की परेशानी बढ़ जाती है। इस बार भी झारखंड के बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग और धनबाद के प्रवासी मजदूर ताजिकिस्तान में फंसे हुए हैं। सोशल मीडिया के जरिए उन्होंने वतन वापसी की गुहार लगाई है। प्रवासी मजदूरों की सुरक्षित वापसी के लिए झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ताजिकिस्तान में भारतीय दूतावास से संपर्क किया गया था। इसके बाद इनकी वतन वापसी का राह आसान हुई है। पहले चरण में 22 मजदूर झारखंड लौटेंगे, इसके बाद शेष मजदूर आएंगे। ताजिकिस्तान में फंसे 35 प्रवासी मजदूरों ने सोशल मीडिया के माध्यम से वतन वापसी की गुहार लगाई है। मजदूरों ने मदद के लिए भारत सरकार एवं झारखंड सरकार के नाम त्राहिमाम संदेश भेजा है। सरकारों से कहा है कि जिस कंपनी में ये लोग काम कर रहे थे उसने उन्हें वेतन नहीं दिया है। सभी श्रमिकों ने कहा है कि वे दाने दाने को मोहताज हैं। आपको बता दें कि इससे पहले भी ताजिकिस्तान में 44 मजदूर फंस गए थे। ये लोग चार माह पूर्व बिशुनगढ़ प्रखंड के खरना के पंचम महतो की मदद से ताजिकिस्तान गए थे। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा में आईईडी ब्लास्ट, एक की मौत। पश्चिमी सिंहभूम के गोइलकेरा थाना क्षेत्र के ईचाहातू में बुधवार की सुबह एक आईईडी ब्लास्ट में बावन वर्षीय कृष्णा पूर्ति की मौत हो गई, जबकि उनकी पत्नी 45 वर्षीय नंदी पूर्ति ब्लास्ट की चपेट में आने के कारण घायल हो गई है। दोनों को ग्रामीणों के सहयोग से अस्पताल भेजने के लिए घटनास्थल से घर लाया गया था, जहां कृष्णा पूर्ति की मौत हो गई।
सदन में भाजपा विधायक बिरांची नारायण ने डॉग बाइट का मामला उठाया। सदन में भाजपा विधायक बिरांची नारायण ने डॉग बाइट का मामला उठाया है। उन्होंने कहा है कि कई जिलों में आवारा कुत्तों का आतंक है, लेकिन इसके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। बिरांची नारायण ने बताया है कि हाल में ही एक बच्ची को काट लिया गया था। एंटी रेबीज की बात करें तो रांची में उपलब्ध होगा, लेकिन बोकारो सहित कई अन्य जिलों में उपलब्ध नहीं है। ऐसे में इस ओर ध्यान देने की जरूरत है। पतरातू में विदेशी डेलीगेट के लिए भव्य तैयारी, लोकगीत संगीत का आनंद ले सकेंगे मेहमान। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने आए प्रतिनिधि तीन मार्च को रांची से पतरातू लेक जाएंगे। उनके स्वागत की व्यवस्था की गई है। नाश्ते और खाने की व्यवस्था भी वहां है। अतिथि पतरातू आइलैंड में झारखंड लोकगीत और संगीत का आनंद लेंगे। इसमें स्थानीय कलाकार कला का प्रदर्शन करेंगे। आपको बता दें कि कल मंगलवार को ही Ramgarh DC Madhavi Mishra, SP Piyush Pandey, SDO Javed Hussain ने लेक रिसोर्ट का दौरा किया। अधिकारियों ने रिसोर्ट पहुंचने वाले सभी मार्गों पर ट्रैफिक व्यवस्था आम लोगों के लिए बंद रखने का निर्देश दिया। रिसोर्ट के आसपास से अतिक्रमण हटाने की बात कही। पतरातू पहुंचने पर विदेशी डेलीगेट्स का स्वागत वीवीआईपी गेस्ट हाउस में होगा। यहां पहुंचने वाले डेलीगेट्स नवनिर्मित वीवीआईपी गेस्ट हाउस में कुछ देर आराम करेंगे। सभी का स्वागत गेस्ट हाउस कैंपस में बने जो है शिल्पग्राम में किया जाएगा। शिल्पग्राम में विभिन्न कलाकृतियों व संस्कृतियों से अतिथियों को अवगत कराया जाएगा। शिक्षकों की बहाली करे सरकार, विनोद कुमार सिंह। सदन में विनोद कुमार सिंह ने शिक्षकों की बहाली को लेकर सदन में मुद्दा रखा। कहा, जल्द से जल्द प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों को बहाल करें। चाईबासा में बस की चपेट में आने से व्यक्ति की मौत। चाईबासा के टोंटो थाना अंतर्गत सागर कांटा गांव के पास बस की चपेट में आने से बाइक सवार व्यक्ति की मौत हो गई। व्यक्ति की पहचान जमशेदपुर के बागबेड़ा थाना अंतर्गत बागबेड़ा कॉलोनी निवासी सुखविंदर सिंह चालीस वर्षीय के रूप में की गई है। घटना मंगलवार शाम की है। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शव को रात्रि साढ़े दस बजे सदर अस्पताल लाया। बुधवार सुबह शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। झारखंड बजट सत्र, कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने सदन में उठाया अवैध खनन का मामला। एनटीपीसी पकरी बरवाडीह कोल खनन परियोजना में सैंतीस दशमलव बीस हेक्टेयर करीब सौ एकड़ भूमि पर अवैध खनन मामले को लेकर विधायक अंबा प्रसाद ने विधानसभा में फिर से मामला उठाया। आपको बता दें कि शीतकालीन सत्र के दौरान भी विधायक ने इस मामले को जोरदार तरीके से सदन में उठाया था। विधानसभा के बजट सत्र के दौरान विधायक अंबा प्रसाद ने वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री से कहा कि एक सौ एकड़ वन भूमि में अवैध खनन की पुष्टि हुई तथा एनटीपीसी पर जुर्माना लगाने की अनुशंसा भी की गई है, लेकिन अवैध खनन के लिए न तो किसी एनटीपीसी के पदाधिकारी की जिम्मेदारी तय की गई है और न ही उनके खिलाफ किसी तरह की कार्रवाई की अनुशंसा की गई है। एनटीपीसी की पकरी बरवाडीह कोल खनन परियोजना में फॉरेस्ट क्लियरेंस की शर्तों का उल्लंघन कर जीवन रेखा दो मुहानी नाला नदी को बर्बाद कर दिया गया है और इस संबंध में एनटीपीसी, वन विभाग व जिला प्रशासन ने अवैध खनन में जुर्माना के अलावा आरोपियों पर अन्य कार्रवाई नहीं की है।
प्रेम प्रकाश के ठिकानों से मिली ए के फोर्टी सेवन केस में रांची के सीनियर एसपी से ईडी करेगी पूछताछ। प्रेम प्रकाश के ठिकानों से मिले ए के फोर्टी सेवन केस में रांची के सीनियर एसपी को इस सप्ताह ईडी द्वारा नोटिस जारी किया जाएगा। इसकी वजह इस मामले में अब तक की गई पूछताछ के दौरान मिले तथ्य बताए जा रहे हैं। ईडी के समन के आलोक में सीएम आवास के सुरक्षा प्रभारी 28 फरवरी पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हुए। उन्होंने भी हाजिर होने के बदले ईडी को पत्र लिखकर वरीय अधिकारियों से मार्गदर्शन मांगे जाने की सूचना दी है। उल्लेखनीय है कि प्रेम प्रकाश के ठिकानों पर दूसरी बार छापेमारी के दौरान ईडी को उसके घर से दो ए के फोर्टी सेवन राइफल और साठ गोलियां मिली थी। ईडी ने इसे जब्त करने के बाद अरगोड़ा पुलिस के हवाले कर दिया था। प्रेम प्रकाश के घर से मिली राइफलों की जांच पड़ताल के दौरान इस बात की जानकारी मिली थी कि इसे मुख्यमंत्री आवास की सुरक्षा में तैनात दो जवानों के नाम पर जारी किया गया था। हालांकि दोनों जवान मुख्यमंत्री आवास की सुरक्षा के बदले प्रेम प्रकाश की सुरक्षा में लगे हुए थे। ईडी द्वारा राइफल जब्त किए जाने के बाद पुलिस की ओर से यह कहा गया था कि ड्यूटी के बाद लौटते वक्त जवानों ने राइफलों को बारिश से बचाने के लिए प्रेम प्रकाश के घर पर रख दिया था। शहर में एक हजार अतिरिक्त फोर्स की तैनाती। राजधानी रांची में जी ट्वेंटी देशों की होने वाली बैठक को लेकर मेहमानों का आगमन शुरू हो गया है। इसको लेकर रांची पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई है। सुरक्षा के मद्देनजर शहर में एक हजार अतिरिक्त पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है। इसमें झारखंड पुलिस, महिला पुलिस बल, आईआरबी, रैब के जवान शामिल हैं। इसके अतिरिक्त सभी डीएसपी और थानेदारों के अलावा क्यूआरटी को भी मेहमानों की सुरक्षा में लगाया गया है। रांची एसएसपी किशोर कौशल ने बताया है कि कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा व्यवस्था में बड़ी तादाद में पुलिस बलों की तैनाती की गई है। वहीं जिन होटलों या स्थानों पर जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधि रुकेंगे, वहां पर भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। चक्रधरपुर में मालगाड़ी की चपेट में आने से महिला की दर्दनाक मौत। चक्रधरपुर रेलवे स्टेशन के आउटर सिग्नल के पास टाइगर मालगाड़ी की चपेट में आने से महिला की दर्दनाक मौत हो गई। घटना के बाद महिला का सिर धड़ से अलग हो गया था और उसकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई थी। बताया जा रहा है कि महिला पटरी पार कर रही थी, इसी दौरान वह टाइगर मालगाड़ी ट्रेन की चपेट में आ गई। महिला कैसे और किस परिस्थिति में ट्रेन की चपेट में आई, यह स्पष्ट नहीं हो पाया है। घटना की सूचना के बाद मौके पर जीआरपी पहुंची और घटना स्थल का जायजा लिया। इसके बाद चक्रधरपुर थाना को मामले की जानकारी दी गई।